What is up everybody, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे border प्रॉपर्टी के बारे में एंड साथ ही साथ समझेंगे कि बैकग्राउंड किस तरीके से चेंज किया जाता है CSS में। So without wasting your time let's get started.
Alright guys, so हम अपने वी एस code में आ चुके हैं। मैंने इधर एक डिव बना के रखा है एंड ये कैसा दिख रहा है मैं आपको दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके का दिख रहा है। अब हम बात करेंगे सबसे पहले हाइट विड्थ के बारे में, because हमने CSS के अंदर हाइट विड्थ को नहीं देखा है एंड HTML के अंदर तो हमें पता है हम इधर विड्थ लिखते हैं एंड, एंड सारी चीज़ें हमने पुराने ट्यूटोरियल्स में देख ही ली है कि जैसे आप विड्थ लिखते हो एंड उसके बाद आप विड्थ दे देते हो, बट ये सही तरीका नहीं है जैसा कि मैंने बताया था पिछले ट्यूटोरियल्स के अंदर। हम इधर आएंगे, हम इधर लिखेंगे विड्थ और हाइट, बट उससे भी पहले मैंने इधर एक आईडी दी है इसकी, तो मैं इसको कॉपी करता हूँ एंड इधर मैं हैश लगाऊंगा, उसके बाद इस आईडी को पेस्ट करूंगा, then इधर हम कुछ चीज़ें लिखेंगे। सबसे पहली चीज़ होगी हाइट। हाइट को हम डिफाइन करेंगे, अ, 500 पिक्सल्स, सेव करते हैं। विड्थ को हम डिफाइन करेंगे, अ, मे बी 450 पिक्सल्स हो गए, फिर हम देख लेंगे कोई अगर चेंजेस आते हैं तो। एंड मैं इधर इन दोनों के बाहर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लिख देना चाहूँगा because ये एक ऐसी चीज़ है जो कि रहने ही वाली है मेरे पेज के अंदर, तो प्लीज़ अगर कोई ऐसी चीज़ है कि आपको रखना ही रखना है एंड वो उसको चेंज नहीं करनी है उसकी वैल्यूज़, तो आप ये इंपॉर्टेंट का यूज़ कर सकते हो। सो, ये देखो, ये थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रेच आउट हो चुका है, तो मैं इसको 750 कर देता हूँ। I guess ये सही रहना चाहिए इसके लिए। उप्स, थोड़ा सा और स्ट्रेच आउट हो चुका है, 850, 850 तो हो जाना चाहिए। हाँ, 850 अच्छा है। अब दिक्कत क्या है पता है कि ये जो बैकग्राउंड है इसकी वजह से ये थोड़ा स्ट्रेच आउट हो जाता है, कोई बात नहीं, इसको हम बाद में देखेंगे। अभी हमें बात करनी है border के बारे में सबसे पहले। एंड border के बारे में बताने से पहले मैं आपको बैकग्राउंड color के बारे में बताना चाहूँगा। बैकग्राउंड color के बारे में क्यों? बिकॉज बैकग्राउंड color के बारे में हमने सीखा नहीं है। हमने कलर्स के बारे में तो सीखा ही था, ठीक है, हमने कलर्स को देखा था, हमने कलर्स के बारे में समझा था, बट बैकग्राउंड color क्या होता है वो हमने नहीं चेक किया था, तो उसको चेक कर लेते हैं। सबसे पहले मैं लिखूंगा इधर एच थ्री, एच थ्री के पीछे हम लिखाएंगे, डालेंगे बैकग्राउंड color, तो मैं इधर लिख देता हूँ बैकग्राउंड color. एंड जैसे कि हमने पिछले वीडियो में कलर्स के बारे में समझा था, सेम टू सेम वैसी चीज़ इधर है। आपको बैकग्राउंड color में भी सारे ऑप्शन मिलेंगे, आप वहीं पर भी आर जी बी भी लगा सकते हो, हैक्स code भी लगा सकते हो, एंड नाम से लिखना है तो नाम से भी लिख सकते हो, जस्ट लाइक कि मैं अभी करने वाला हूँ। सेव करता हूँ मैं इसको एंड ये देखो, ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। घटिया दिख रही है वेबसाइट इमेज की वजह से, इमेज थोड़ा ज़्यादा बड़ा है, आप कोई अच्छा सा इमेज पकड़ लेना। एंड अभी हम इसको चेंज करने नहीं बैठेंगे, तो ये color अच्छा लग रहा है वैसे इसके ऊपर। सो ये कुछ इस तरीके से आ चुका है color, ठीक है, आपको पता चल गया बैकग्राउंड color क्या है। अब इसके अंदर भी और सारी चीज़ें, अगर मैं इसके अंदर हाइट लिख दूं।
फाइव हंड्रेड पिक्सल सेव करूँ तो देखो ये पूरा का पूरा इधर पूरे का पूरे में बैकग्राउंड कलर आ जाएगा। सो, ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। अगर आपको कोई ऐसी चीज़ चाहिए, एक ऐसा एलिमेंट लो आप एंड उसके अंदर बैकग्राउंड कलर दे के हाइट को सेट कर दो तो वो इनविजिबल होगा एंड आपको डायरेक्टली बैकग्राउंड कलर मिल जाएगा। बॉडी में भी लगा सकते हो डायरेक्टली बैकग्राउंड कलर। मैं दिखा देता हूँ आपको कि बैकग्राउंड कलर किस तरीके से लगाया जाता है। आपको सिंपली लिखना है बैकग्राउंड कलर एंड इधर आप लिख सकते हो रेड, ग्रीन, ब्लू, जो भी आपको पसंद हो। एंड I guess इधर नहीं लिख सकते, बॉडी टैग के अंदर लिख सकते हो, इसके अंदर स्टाइल टैग के अंदर। तो अगर मैं देखूँ बॉडी एंड इसके अंदर मैं पेस्ट करूँ ये चीज़ तो ये देखो ये पूरा का पूरा रेड हो जाएगा, ठीक है। बट ये अच्छा नहीं लग रहा है, रेड से थोड़ा हटके कर देते हैं, आ, कुछ अच्छा सा इसके जैसा करते हैं, इसके जैसा। Okay, so it should be like this या this type of colour. Save करते हैं, लेट्स सी, यह अच्छा दिख रहा है, मेटेलिक फिनिश है, बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ दिख रही है। बट मैं सबसे पहले इसकी हाइट को निकालना चाहूँगा एंड अनवांटेड कलर्स को मैं नहीं रखूँगा, मैं इसको भी कुछ इस तरीके का ही कर देता हूँ, जस्ट लाइक थोड़ा सा डार्क करता हूँ इसको एंड इसकी जो आर जी बी वैल्यूज़ हैं इसको इधर पे पेस्ट कर देता हूँ ताकि ये भी इंटैक्ट रहे। इससे ए निकाल देता हूँ। बाय द वे ये जो आर जी बी ए होती है वो ह्यू के बारे में होती है, ह्यू एंड सैचुरेशन। अगर आपको नहीं पता कि ह्यू एंड सैचुरेशन क्या होती है, बेसिकली जो कलर होता है उसकी कितनी ओपेसिटी रखना चाहते हो आप उसके बारे में होती है। ओपेसिटी मीन्स कि अगर कोई कलर आपको बहुत ही ज़्यादा, आप बोल सकते हो बहुत ही ज़्यादा दिखाना चाहते हो, एकदम कलर डार्क दिखाना चाहते हो, देन आप फुल कर सकते हो ओपेसिटी। एंड अगर बहुत ही लो दिखाना चाहते हो आप, इतना ज़्यादा नहीं दिखाना चाहते, शेडो टाइप का दिखाना चाहते हो, देन आप 0.5, 0.3 ऐसा कर सकते हो। 0 से ये 1 के बीच में होता है एंड इसके लिए आपको आर जी बी ए का यूज़ करना पड़ता है। सो ये बात याद रखना, कोई भी पूछे तो बोल देना कि ये इसलिए काम में आता है ह्यू के लिए। एंड या हमारी ये चीज़ अच्छी दिख रही है। बैकग्राउंड कलर को थोड़ा सा और चेंज करेंगे या फिर निकाल ही देते हैं, बैकग्राउंड कलर वैसे भी घटिया लग रहा है, कमेंट आउट कर देते इसको। इधर आते हैं वापस and it is our website. Okay, इसको थोड़ा सा ब्यूटीफाई करते हैं यार। सबसे पहले ये जो हमारी इमेज है इसको थोड़ा सा सही साइज़ में लाते हैं, तो मैं इधर आ जाता हूँ राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करने एंड इसकी साइज़ को हम देखते थे। ये देखो इधर बता रहा है कि ये ओवरफ्लो हो रहा है, ठीक है, ये इमेज ओवरफ्लो हो रही है हमारी, कोई बात नहीं, हम इसको चेंज कर देते थोड़ा सा। आ, मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा एंड ऊपर नीचे करता हूँ मैं आ, इसको कुछ इस तरीके से अगर मैं टॉगल करूँगा तो मुझे पता चल जाएगा। तो मैं थोड़ा इसको नीचे लाता हूँ पहले, नीचे लाया एंड अब चेक करते हैं इसको। हाइट एकदम इसकी सही लग रही है, हाइट में कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो आपको इधर इस साइड पे कोने पे ओवरफ्लो भी दिख रहा होगा। जैसे मैं इसको कम कर दूंगा तो ये देखो ये ओवरफ्लो चला गया, बट जैसे मैं इसको इस तरीके से स्ट्रेच आउट कर दूंगा तो ये देखो ये ओवरफ्लो कर रहा है। तो हम इन सबको ओवरफ्लो नहीं करना है। एंड ये देखो अगर मैं इसको स्ट्रेच इन कर दूंगा तो ये भी अच्छा नहीं लगेगा। तो ये जैसे ही ओवरफ्लो आता है उससे पहले मैं कुछ इस तरीके से इसकी हाइट को सेट करना चाहता हूँ। एंड या हाइट हमारी सेट हो चुकी है 460 पिक्सल्स। अब विड्थ की बारी, विड्थ को किस तरीके से सेट करेंगे। विड्थ कुछ इस तरीके से है हमारी, देखो ये इसको इस तरीके से कर देते हैं एंड या it should be fine. मैं इसको का एक काम करता हूँ, 840 पिक्सल कर देता हूँ एंड it's, it's looking good. तो मैं क्या करूँगा, मैं इन दोनों को कॉपी करूँगा डायरेक्टली इधर से। कॉपी करने के बाद मैं इधर आ जाऊँगा मे-, मेरे वी एस code के अंदर एंड इधर पेस्ट कर दूँगा। As simple as that. Okay, कोई ज़्यादा छेड़खानी नहीं है। एंड मैं, मैंने जो इधर ट्वीक किया था वो इधर आ जाएगा। एंड इधर एच थ्री में कुछ अच्छे से फॉन्ट्स डालते हैं। फॉन्ट्स मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है ये जो डिफ़ॉल्ट आते हैं वो, इसलिए मैं कुछ अच्छे से फॉन्ट्स डालूंगा ताकि मुझे ये अच्छा लगे यार, ठीक है। मैं अपने फ़ोन की ऐड कर रहा हूँ तो मुझे अच्छे फॉन्ट्स चाहिए। उसके बाद मैं पैराग्राफ के भी अंदर थोड़े फॉन्ट्स डालना चाहूँगा। पैराग्राफ के अंदर भी थोड़ी जान आनी चाहिए, तो मैं इधर भी लिख देता हूँ फॉन्ट फैमिली। फॉन्ट फैमिली को मैं लिख देता हूँ कुछ इस तरीके से, अलग-अलग फॉन्ट्स में यूज़ करता हूँ तो मैं इसको ले लेता हूँ। एंड let us सी क्या दिख रहा है। बहुत ही अच्छा दिख रहा है, ये क्लासिक जो होती है उसकी तरह दिख रहा है नथिंग के लिए, बट कोई बात नहीं, चलेगा। ओके, सो ये कुछ इस तरीके से है। color को एक काम करते निकाल देते हैं, आपको पता चल गया background color क्या है। एंड बेसिकली color ही होता है जो हम यूज़ करते हैं, उसको background color बोल लो तो वो बै-, background में आ जाता है, ठीक है। जो मेन मुद्दा है आज का है background एंड border. Background क्या चीज़ है? background में आपको मान लो कि आप कोई वेबसाइट देखते हो और उसके पीछे एक background में इमेज आ रही होती है, तो आपको भी इच्छा होती है कि वो इमेज किस तरीके से आती है उसके बारे में देखेंगे। तो मैं इधर क्या करूँगा, मैं इस बॉडी को ज़िंदा करूँगा। ऑब्वियसली background color के लिए नहीं, background के लिए ज़िंदा करूँगा मैं इसको। Background and background image, image लिखता हूँ मैं इधर background image. एंड इधर मैं जैसे कंट्रोल स्पेस करूँगा तो ये देखो ये कुछ अलग-अलग चीज़ें दिखा रहा है। मैं सिंपली background image लिखता हूँ एंड ये देखो ये बहुत सारी चीज़ें दिखाएगा आपको। आपको सिंपली अगर आपके पास इमेज नहीं है, आप ऑनलाइन से लाना चाहते हो तो आप यूआरएल लिख सकते हो। एंड अगर आपके पास लोकल पड़ी हुई है तो भी आप यूआरएल से लिख सकते हो, या फिर आप जो पाथ है वो दे सकते हो, ठीक है, एसआरसी दे सकते हो। बट अभी हम ऑनलाइन इमेज लाएंगे तो हम जाएंगे नथिंग की वेबसाइट पे। प्रोबेबली मुझे कोई अच्छी इमेज मिल जानी चाहिए। ये देखो ये बहुत ही अच्छी एक इमेज है।
नथिंग फ़ोन वन की है, ये रही नथिंग फ़ोन टू की इमेज। मैं इसको राइट क्लिक करता हूँ, ओपन न्यू टैब करता हूँ एंड ये जो यू आर एल है मैं इसको कॉपी करूँगा सिंपली। कॉपी करने के बाद मैं इधर वी एस कोड में आके इस यू आर एल को इस तरीके से डबल कोट्स के अंदर पेस्ट कर दूंगा। जैसे मैंने पेस्ट किया है वापस से आया इधर, ये देखो ये मेरी इमेज आ चुकी है। बट आप बोलोगे कि यार ये तो बहुत ही घटिया दिख रही है। अब घटिया इसलिए दिख रही है because ये रिपीट हो रही है, ठीक है, रिपीट हो रही है एंड स्ट्रेच हो रही है। तो हम इसको चेंज कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। अगर मैं बॉडी के अंदर जाऊँ एंड मैं इधर लिखूँ बैकग्राउंड इमेज, उप्स मुझे इधर लिखना चाहिए बैकग्राउंड। तो इधर एक प्रॉपर्टी आती है CSS के अंदर बैकग्राउंड रिपीट, एंड इधर हमें लिखना होता है simply no repeat. No repeat जैसे ही हम करेंगे तो ये देखो ये रिपीट हो रही थी हमारी इमेज, वो चली जाएगी, ठीक है। रिपीट हमारी इमेज नहीं होगी, हम जस्ट इसको नो रिपीट कर देते हैं। एंड उसके बाद एक और चीज़ आती है बैकग्राउंड पोजीशन। बैकग्राउंड पोजीशन आप कर सकते हो, बैकग्राउंड पोजीशन कुछ इस तरीके से एंटरवर्ड, सेंटर, यूनिसेट, टॉप, कुछ इस तरीके से चेंज कर सकते हो। आप सेंटर रखोगे एंड दूसरी बार सेट सेंटर करोगे तो ये बीच में आ जाएगी एकदम, ठीक है, एकदम बीच में आ जाएगी। अब दिक्कत ये है कि हमारा जो फोटो है वो थोड़ी सी छोटी है, तो हम इसको थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं यार, क्या दिक्कत है हमें। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करना चाहूँगा। मैं इधर लिखता हूँ हाइट, हाइट को मैं कर देता हूँ hundred nine twenty pixel and width, width को मैं कुछ अच्छा सा कर देता हूँ इधर, विड्थ को हम कर देते हैं टेन एटी पिक्सल। ओके, सेव करते हैं इसको एंड इधर ये जो कॉमा है वो मैं दे देता हूँ, कोलन बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, कॉमा कोलन जो भी बोलते हैं, सेमी कोलन बोलते हैं इसको, तो याद रखना इसका नाम। तो ये देखो ये कुछ इस तरीके से आ रहा है, रिपीट हो रहा है ये, तो वापस से हमें इसको इधर, इधर नहीं, हमें इधर चेंज करना होगा बैकग्राउंड रिपीट को। बैकग्राउंड रिपीट को हम कर देते हैं नो रिपीट, ताकि ये इधर से कभी भी रिपीट हो ही ना, ठीक है। सो ये कुछ इस तरीके से आ जाएगा। एंड हमारा जो टेक्स्ट है वो नीचे आ चुका है, तो हमको टेक्स्ट का भी कलर चेंज करना होगा, तो हम टेक्स्ट का भी कलर चेंज कर देते हैं इधर। ये जो कलर है, नाम मैं प्रोनाउंस नहीं करूँगा, बट इस कलर को हम लिख देंगे। तो ये देखो ये हमारा nothing this is our new phone आ चुका है। एंड उसके बाद अगर मैं यही कलर को कॉपी करके इधर पेस्ट कर दूँ, सेव करूँ, तो ये देखो इधर भी आ चुका है ये। अब आप अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो, बस मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि किस तरीके से ये वर्क करता है एंड किस तरीके से आप बैकग्राउंड इमेज लगा सकते हो बहुत अच्छे से। सो ये था बैकग्राउंड इमेज और बैकग्राउंड कलर के बारे में। अब हम एक और फाइल बनाते हैं जो कि होगी border के बारे में। तो हम border के बारे में देखेंगे, border dot H T M L में बनाता हूँ फटाफट से। एक बॉयलर प्लेट कोड डालता हूँ एंड इधर मैं लिखता हूँ। मैं पहले सोच रहा था कि इसके अंदर ही डाल दूँ, पर कोई बात नहीं, हम एक ही जगह पे सारी चीज़ें मिक्स नहीं करेंगे। हम इधर से सिंपली टाइटल को कॉपी करेंगे, टाइटल कॉपी करने के बाद इधर पेस्ट करेंगे एंड इधर आ जाते हैं। एक सिंपल सा मैं डिव बना देता हूँ फटाफट से, div H three, H three के अंदर लॉरेम लॉरेम इतने ज़्यादा वर्ड्स अच्छे नहीं लगते, मैं थोड़ा सा कम करना चाहूँगा इसको। एंड या इतने वर्ड्स काफ़ी है। उसके बाद हम पी लिखेंगे पैराग्राफ के लिए। पैराग्राफ में मैं लिख देता हूँ लॉरेम, सिंपल सी बात है। सेव करते हैं एंड इसको हम खोलते हैं लाइव सर्वर में, गो लाइव पे क्लिक करके। एंड ये कुछ इस तरीके से दिख रही है हमारी वेबसाइट। ओके, अब border की बात करते हैं। border क्या होती है? किसी भी एलिमेंट की जो जितनी उसकी विड्थ और हाइट होती है, जस्ट लाइक कि ये जो हमारा एलिमेंट है, मैं इसको वर्ड रैप कर देता हूँ। मैं इधर आपको आप आके समझाता हूँ, ठीक है, इधर आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो ये जो हमारा एलिमेंट है, ये हमारा डिव एलिमेंट है। इसको अगर हम राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करें एंड इधर डिव पे जाए, डिव पे जाने के बाद ये इधर मैं एक CSS लिखता हूँ border. Border लिखने के बाद अगर मैं इधर लिखूँ ब्लू, कुछ नहीं हुआ। क्यों? Because हमने border की विड्थ ही नहीं दी। तो मुझे एक काम करना होगा, मुझे अलग अलग चीज़ें लिखनी होगी पहले। आ, मैं इसको बंद कर देता हूँ इस CSS को। सबसे पहले मैं लिखता हूँ border विड्थ, मैं लिख देता हूँ टू पिक्सल, border स्टाइल लिख देते हैं सॉलिड। एंड ये देखो आपको एक border मिल चुकी है इधर, ठीक है। मैंने सिंपली जस्ट दो प्रॉपर्टी लिखी, मैंने लिखा border width two pixel and लिखी border style solid. Okay, and अगर मुझे border का color चेंज करना होता, border color, तो मैं कुछ इस तरीके से कर देता। आ, ये देखो ये रियल टाइम में चेंज हो रहा है border color मेरा, तो आप देख सकते हो ये रियल टाइम में चेंज कर सकता हूँ मैं। तो मैं कुछ अच्छा सा डार्क ब्लू कर देता हूँ। तो ये तीन प्रॉपर्टी हमने लगाई इस तरीके से एंड हमारी border आ चुकी है इधर। तो मैं इन तीन प्रॉपर्टी को इधर कॉपी करूँगा, इधर मैं एक स्टाइल टैग बनाऊँगा। स्टाइल टैग बनाने के बाद मैं इधर मैं सबसे पहले लिखता हूँ डिव, because हमने ये जितनी भी प्रॉपर्टीज़ थी वो डिव पे लगाई थी। सेव करते हैं एंड इधर राइट क्लिक करके फॉर्मेट फाइल पे क्लिक करता हूँ। एंड ये ज़्यादातर काम तो नहीं करता है, मुझे पता था, बट आप कुछ इस तरीके से इसको फॉर्मेट कर सकते हो। राइट क्लिक करके format document with H T M L, ठीक है, तो कुछ इस तरीके से आप इसको फॉर्मेट कर सकते हो। एंड अभी हम जाके देखेंगे तो ये हमारी प्रॉपर्टीज़ आ चुकी है। बेसिकली हमें दो प्रॉपर्टीज़ लगती है, एक नॉर्मल border को बनाने में ब्लैक कलर की, ठीक है। अगर आपको नॉर्मल ब्लैक कलर की border बनानी है तो आपको सिर्फ दो प्रॉपर्टीज़ चाहिए, आपको सिर्फ दो बार स्पेसिफाई करना है। पहली ये कि आपको कितनी पिक्सल की चाहिए विड्थ उसकी, वो स्पेसिफाई करना है। मान लो मुझे 200 पिक्सल की चाहिए एंड अगर मैं इसको सेव करके दिखाऊँ तो ये देखो ये इतना बड़ा हो चुका है। मान लो कभी कभार हमें 20 पिक्सल की चाहिए, ठीक है, 20 पिक्सल मैक्सिमम होता है, कभी कभार ज़्यादा भी चाहिए होती है, बट 2 पिक्सल नॉर्मल हम यूज़ करते हैं, 2 पिक्सल की border. Then border की स्टाइल आपको कौन सी स्टाइल में चाहिए, सॉलिड चाहिए, then बहुत और भी स्टाइल होती है जस्ट लाइक डॉटेड।
कभी कभार आपको ऐसा हो सकता है कि डॉटेड चाहिए, कोई प्रिंट कर रहे हो तो रिसिप्ट निकालने के लिए डॉटेड border चाहिए तो उससे कट कर सकते हैं, वो चीज़ आप कर सकते हो इधर। और, और भी बहुत सारी स्टाइल्स है, तो आपके पास एक प्रैक्टिस मैं दे रहा हूँ कि आप जितने भी ये स्टाइल्स हैं उनको करके देखो, हर एक बार अलग-अलग चेंज करके देखो कौन-कौन सी स्टाइल आती है। एंड आप नन भी कर सकते हो, ठीक है। नन करोगे तो पता नहीं क्या होगा, ये देखो border चली जाएगी, ठीक है। नन का मतलब यही होता है। सो, दो चीज़, दो प्रॉपर्टीज से आप border डिफाइन कर सकते हो। जो थर्ड प्रॉपर्टी है हमारी, उससे आप इसका color डिफाइन कर सकते हो। मान लो कि मुझे कुछ इस तरीके का color चाहिए, थोड़ा सा ब्लूइश एंड थोड़ा सा येलोइश, ठीक है। कहाँ गया मेरा V S code, V S code को मैं इधर लाता हूँ एंड नन को मैं सॉलिड कर देता हूँ ताकि ये दिखे। तो अगर मैं इसको दिखाऊँ तो ये देखो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। सो आप इस तरीके से इसका color चेंज कर सकते हो एंड इस तरीके से इसको सॉलिड बना सकते हो। अब कई बार ना ये तीनों चीज़ें लिखना बहुत ही हेडेक हो जाता है, तो मैं आपको एक बहुत ही अच्छा सा शॉर्टकट देता हूँ जो कि आप जब भी यूज़ करोगे आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। आपको सिंपली लिखना है border, border, border लिखने के बाद आपको सिंपली लिखना है टू पिक्सल, then लिखना है सॉलिड एंड then लिखना है ब्लैक। ओके, इसका मतलब ये है कि आपने एक ही लाइन में तीनों की तीनों चीज़ें डिफाइन कर दी। आपने सबसे पहले विड्थ को डिफाइन किया, then style को डिफाइन किया, then उसके बाद color को डिफाइन कर लिया। अगर आपको ये तीन लिखना है तो आप ये तीन भी लिख सकते हो। एंड अगर आपको ये लिखना है सिंपली कि border two pixel solid black, okay solid black, solid black, okay solid black करके सेव करेंगे हम जैसे ही, तो ये देखो ये कुछ इस तरीके से आ चुकी है। सो ये एक बहुत ही अच्छा सा शॉर्टकट है, बहुत ही ज़्यादा लोग इसका यूज़ करते हैं। हम कोई यार तीन तीन लाइन में ये हर बार लिखने नहीं वाले, तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, आप इसका यूज़ कर सकते हो। ये जस्ट आपको बताने के लिए कि क्या क्या चीज़ें हैं, जस्ट लाइक आप समझ सकते हो, ये टू पिक्सल आप समझ गए कि ये विड्थ होगी, स्टाइल सॉलिड है आपको पता चल गया कि ये सॉलिड स्टाइल है। अब सॉलिड ही नहीं होगी हर बार, आप डॉटेड भी कर सकते हो, ठीक है, डॉटेड स्टाइल भी आ सकती है, नन भी आ सकती है, बट अभी हम सॉलिड रखेंगे इसको ताकि ये हमें सही सही से दिखाई दे। सो ये था border, आपको समझ में आ गया border क्या है। एंड उसके बाद आता है border radius. Border radius क्या होता है, उसके लिए मुझे एक background color लेना पड़ेगा, तो मैं इस डिव के ऊपर ही background color ले लेता हूँ एक, जो कि हमने अभी अभी देखा है background color, background color कुछ अच्छा सा background color ले लेते हैं। ये color ले लेता हूँ, टमाटो टाइप का color है, इसको मैं थोड़ा सा आरजीबी से चेंज कर देता हूँ, थोड़ा सा इसको लाइट कर देता हूँ एंड सेव करते हैं इसको एंड वापस से जाते हैं। तो ये देखो कुछ इस तरीके से आ चुका है ये। अब मान लो जब ये मैं इसको जूम इन करता हूँ तो ये देखो ये कॉर्नर्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा शार्प कॉर्नर्स है, ठीक है। कभी कभार ऐसा होता है कि आपको थोड़े से सॉफ्ट कॉर्नर्स चाहिए, तो वो एक काम border radius करता है। आप सिंपल इधर लिख सकते हो border.
radius. Border radius जैसे लिखोगे आपके पास ये वैल्यू देनी पड़ेगी आपको। मान लो मैंने टू पिक्सल लिख दिया तो ये चारों तरफ टू टू पिक्सल से ही ये सॉफ्ट कर देगा। ये देखो चारों तरफ से इसने सॉफ्ट कर दिया, मैं जूम इन करके दिखा रहा हूँ आपको, चारों तरफ से ये सॉफ्ट करते जा रहा है। अगर मुझे ट्वेंटी पिक्सल चाहिए तो मैं ट्वेंटी लिख देता हूँ इधर। एंड ये देखो ये एकदम राउंड कर हो गया है इसके अंदर। एंड ये कभी कभार अच्छा लगता है, कभी कभार नहीं लगता है, तो आप इस तरीके से कर सकते हो। बट क्या हो कि मुझे सिर्फ एक ही बाजू से इसका जो कॉर्नर है वो सॉफ्ट करना हो, एक ही कॉर्नर सॉफ्ट करना हो, तो उसके लिए आप लिख सकते हो border radius. एंड उसके, उसके भी पहले मैं, मुझे कुछ इस तरीके से लिखना होगा border radius को मुझे border, border top left radius, top right radius, then उसके बाद आता है bottom left and bottom right. तो सभी को देखते हैं। टॉप राइट रेडियस कुछ इस तरीके का होगा। अगर आप इधर ट्वेंटी पिक्सल लिखोगे तो जो टॉप राइट का जो आपका कॉर्नर होगा, जो टॉप में होगा राइट में होगा, जस्ट लाइक ये टॉप राइट कॉर्नर है, ये, ये आपका सॉफ्ट हो जाएगा, ठीक है। एंड उसी तरीके से अगर आप बॉटम राइट करोगे, आप टॉप को हटा के बॉटम कर दोगे, सेव करोगे इसको, तो ये देखो आपका बॉटम राइट भी इस तरीके से हो जाएगा। उसके बाद अगर आप इसको कॉपी करोगे, पेस्ट करोगे एंड इधर टॉप राइट की जगह आपने टॉप लेफ्ट लिख दिया, तो टॉप लेफ्ट जैसे ही लिखोगे तो ये देखो ये दूसरी साइड जो लेफ्ट साइड है वो आपका सॉफ्ट हो जाएगा, राउंडिश हो जाएगा। उसके बाद आपने बॉटम लेफ्ट लिख दिया, देन आपका ये जो बॉटम वाला पार्ट है वो सॉफ्ट हो जाएगा। तो आपको पता चल गया कि आपको इंडिविजुअल किस तरीके से border लगानी है। अगर आपको डायरेक्टली सभी चारों जगह पे लगानी है तो ये आप यूज़ कर सकते हो, इंडिविजुअल लगानी है तो इसका यूज़ कर सकते हो, border top right, border top left, border top, border bottom right and border bottom left. Okay, इन सब का यूज़ कर सकते हो एंड ये आपके बहुत ही काम में आएगा। कभी कभार आप कोई ऐसी मटीरियलिस्टिक जो वेबसाइट बनाते हो नहीं, तो उसमें बहुत सॉफ्ट एजेस बहुत ही ज़रूरी होते हैं कई कई वेबसाइट में, तो आप इसका यूज़ कर सकते हो।
तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा एंड आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से border को हम ऐड कर सकते हैं, उसका color कैसे चेंज कर सकते हैं एंड साथ ही साथ background को कैसे ऐड कर सकते हैं एंड उसको चेंज कर सकते हैं। सो बस आज के इस वीडियो में इतना ही गाइज। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe करना मत भूलना। अपने किसी CSS डेवलपर को ये वीडियो शेयर कर देना एंड मैं मिलूंगा आपसे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे ट्यून।